हेलो दोस्तों, मैं हूं pappu और आज इस वीडियो में जानेंगे कोलतार क्या है। तो आसानी से आप याद रखिए कि यह क्या है, ईंधन है। ओके, ईंधन कहने का मतलब ये कि जो जलता हो, ठीक है, और जलने पर क्या क्या देता हो, प्रकाश भी देता हो और उष्मा देता हो, उसे हम ईंधन कहते हैं। ओके, तो कोलतार क्या है, ये ईंधन है। ये काला गाढ़ा मोबिल की तरह होता है। आप सब मोबिल देखे भी होंगे, मोबिल की तरह होता है, आप देखिएगा। इसका जो गंध होता है ना, अच्छा नहीं होता है, मतलब अप्रिय गंध होता है, पसंद लायक नहीं होता है, खराब होता है। ओके, ये लगभग डेढ़ सौ से दो सौ पदार्थों का मिश्रण होता है। ओके, जैसे मैं देखिए मैंने कुछ पदार्थों का नाम लिख रखा है, जैसे फिनॉल हो गया, पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन जिसे इंग्लिश में कह सकते हैं पी ए एच एस, तथा हेट्रोसाइक्लिक आदि का मिश्रण होता है। तो कोलतार डेढ़ सौ से दो सौ पदार्थों का मिश्रण होता है, जिसमें से मैंने कुछ लिख रखा है, ये रहा, और, और आप और भी सर्च मारकर देख सकते हैं क्या-क्या चीज़ों का मिश्रण होता है। ठीक है, तो आप एक चीज़ आसानी से याद रखिए कि कोलतार जो होता है वो क्या होता है, ईंधन होता है। ठीक है, ये काला गाढ़ा मोबिल की तरह होता है, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। चलिए अब हम समझ लेते हैं कि कोलतार का क्या-क्या उपयोग होता है। तो यहाँ पर देखिए कोलतार का उपयोग मैंने लिखा है कि रंग बनाने में, दवा बनाने में, विस्फोटक, सुगंध, प्लास्टिक, पेंट करने में तथा छत निर्माण में, सड़क निर्माण आदि में उपयोग होता है। तो कोलतार का उपयोग भी आप देख लिए कि क्या-क्या में होता है। आप जो घरों में जो दरवाज़ा होता है लकड़ी का, किसी से भी आप पूछना, वो कोलतार से ही, जिसे हम अलकतरा भी कहते हैं, ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा, कोलतार को हम अलकतरा भी कहते हैं और उसी से लोग लकड़ी के दरवाज़ा पेंट किया करते हैं। ठीक है, तो आसानी से आप याद रखिएगा कोलतार का उपयोग और कोलतार क्या है। तो I hope आप समझ गए होंगे कि कोलतार क्या है और कोलतार का क्या उपयोग है। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।